Hello hello viewers, ring app loan limit के बारे में मैं इस वीडियो में बताऊंगी, तो फुल डिटेल्स है, तो फुल वीडियो देखना, क्योंकि मैं इस वीडियो में रिंग के बारे में फुल इंफॉर्मेशन दूंगी, जो न्यू यूज़र्स है और जो पुराने यूज़र्स है। तो न्यू यूज़र्स जब आप ring app ओपन करोगे, ring app जब आप आधार कार्ड पैन कार्ड से ओपन करोगे, आपको एक लिमिट मिलता है, ठीक है। तो वो लिमिट जब आपका शो होगा तो पहले फर्स्ट टाइम तो आपको शो हो सकता है फाइव थाउजेंड या सिक्स थाउजेंड या फोर थाउजेंड, इस तक आपको लिमिट मिलेगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आप देख पा रहे हो pay with pay ring merchant bank transfer, and ऊपर में आप देख पा रहे हो स्कैन का साइन है। तो स्कैन में जब आप क्लिक करोगे तो वहाँ से आप डायरेक्टली अपने बैंक ट्रांसफ़र कर सकते हो या बैंक ट्रांसफ़र जो लिखा है वहाँ पर भी ट्रांसफ़र कर सकते हो। तो यहाँ पर और एक आप जो पिक्चर देख पा रहे हो, यहाँ पर ट्वेंटी वन थाउजेंड तक मिला है लिमिट। तो ये कैसे आपको ऑफ़र मिलेगा? जो फर्स्ट में आपने आपने देखा फाइव थाउजेंड तक मिला है, वो फर्स्ट टाइम है जब आप ring Aadhaar card PAN card से ओपन करते हो। उसके बाद आपका क्रेडिट स्कोर वेरीफाई होके उसके बाद आपको एक लिमिट मिलता है फर्स्ट टाइम। तो फर्स्ट टाइम कम मिलता है, उसके बाद धीरे धीरे करके इंक्रीज़ होता है। तो इंक्रीज़ कैसे होगा? अर्ली repayment करने से इंक्रीज़ नहीं होता है, ठीक है, वो पॉज हो जाता है। तो आपको करना है जो ड्यू डेट है, repayment डे है, उस टाइम ही आपको repayment करना है। तो आपका जो फाइव थाउजेंड या फोर थाउजेंड था पहले लिमिट, वो इंक्रीज़ होके या ट्वेल्व थाउजेंड हो सकता है या एट थाउजेंड हो सकता है या सिक्स या सेवन थाउजेंड हो सकता है, मतलब धीरे धीरे इंक्रीज़ होता है। तो ऐसे होता है इंक्रीज़। मैं इस वीडियो में power loan, insta power loan के बारे में नहीं बोलूँगी, सिर्फ Ring limit के बारे में बोलूँगी। ये जो Ring limit होता है वो धीरे धीरे इंक्रीज़ होता है। एंड और एक बात, Ring limit में आपको फिफ्टीन डेज़ का ड्यूरेशन टाइम मिलता है, ठीक है। बिल जनरेट जब होता है फिफ्टीन डेज़ टाइम लगता है, तो फिफ्टीन डेज़ के अंदर ही आपको repayment करना है। लेट करोगे तो लेट फीस बहुत चार्जेस लगता है, तो इसलिए जब आप टाइमली repayment करोगे तो Ring limit आपका इंक्रीज़ होगा और वो ईजिली स्कैन करके आप बैंक ट्रांसफ़र कर सकते हो। But power loan and insta power loan में ईएमआई प्रोसेस चलता है repayment के टाइम, और थर्टी डेज़ मतलब वन मंथ ड्यूरेशन टाइम मिलता है। और जो Ring limit है उसमें आपको फिफ्टीन डेज़ ही ड्यूरेशन टाइम मिलेगा। उस टाइम आपको फिफ्टीन डेज़ के अंदर जो भी अमाउंट आपको मिलेगा वो इंटरेस्ट एक्स्ट्रा पेमेंट करके repayment करके उसके बाद फिफ्टीन डेज़ के अंदर ही repayment करना है।